हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका all one day and other exam channel पे। तो इस वीडियो में आप सभी के लिए वही फर्स्ट शिफ्ट का Answer Key लाए हुए हैं, जिसमें से मैंने आप सभी को जीएस का 100% एक्यूरेट सही क्वेश्चन का आंसर दे दिया है। अब मैं इस वीडियो में आपको मैथ का क्वेश्चन बताने जा रहा हूं। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसमें एक्यूरेट 100% सही मैथ का भी बताने चल रहा हूँ। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद लाइक करना, पसंद डिसलाइक करें। तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं।
लाल बटन को दबाएं और सब्सक्राइब करें हमारे इस यूट्यूब चैनल को और इस बगल वाली घंटी को बजा दीजिए और हमारे चैनल से आप जुड़े रहिए और लगातार नए नए लेटेस्ट।
तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको केवल प्रश्न बोलेंगे और उसका आंसर बताते चलेंगे। प्रश्न इसलिए बोलेंगे कि हो सकता है कि आपको समझ कम आए इसमें से, क्योंकि धुंधला दिखेगा, पेपर हमारे पास जो आया है थोड़ा सा इसकी क्लैरिटी सही नहीं है, इसलिए मैं आपको प्रश्न बोलूँगा फिर उत्तर बता दूंगा, आप उत्तर मिलाते चले। ठीक है, तो देखिए पहला प्रश्न इसमें जो दिया गया थर्टी नाइन नंबर से मैंने थर्टी एट तक करा दिया था। तो थर्टी एट नाइन में दिया है कि एक हवाई जहाज़ जो दो सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चार घंटे में एक निश्चित दूरी तय करता है, एक घंटे चालीस मिनट में उसी दूरी को तय करने के लिए उसकी गति क्या होनी चाहिए, ये आपका प्रश्न है। तो इसका आपको उत्तर हो जाएगा 600 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगर आपने ऑप्शन नंबर सी सही किया तो आपका सही है। अगला प्रश्न आप सभी के लिए चालीस नंबर, यदि एक बस किसी भी स्थान पर न रुके तो वह एक घंटे में 45 किलोमीटर तय कर पाती है, और यदि वह सभी स्थानों पर रुके तो वह एक घंटे में 36 किलोमीटर तय कर पाती है। एक घंटे में बस कितने मिनट रुकती है? तो इसका आपका उत्तर हो जाएगा 40 नंबर का 12। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है। अगर आपने 12 किया तो आपका उत्तर सही होगा। अब अगला प्रश्न है, उसको देखते हैं इकतालीस नंबर, किसी आयत की लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात पाँच अनुपात छः है तथा इसका क्षेत्रफल 6750 सेंटीमीटर स्क्वायर है। आयत की लंबाई तथा क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करें। तो इसमें जो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वन अनुपात नब्बे, ऑप्शन नंबर डी आपका सही होगा। ठीक है, अगला प्रश्न है उसको देख लीजिए। बयालीस नंबर प्रश्न है, ग्यारह से विभाजित होने वाली सबसे छोटी चार अंकों वाली संख्या में अंकों के योग और तेरह से विभाजित होने वाली सबसे छोटी चार अंकों वाले संख्या के अंकों के योग का गुणनफल ज्ञात करें। तो इसमें जो आपका संख्या के अंकों गुणनफल ज्ञात करने का है तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, चार ऑप्शन आ जाएगा, उत्तर नंबर चार सी हो जाएगा चार। ठीक है, बयालीस का। तिरालीस नंबर प्रश्न आप सबके लिए दिया गया था, तेरह से विभाजित होने वाली सबसे छोटी तीन अंक की संख्या को सोलह से विभाजित किया गया है, शेषफल ज्ञात करें। ठीक है, तो ये तिरालीस नंबर जो आपका प्रश्न है इसमें भी आपको ज्ञात करना था, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, आठ हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, तो अगला प्रश्न है चौवालीस नंबर, छः हज़ार पाँच सौ इकसठ के वर्गमूल को ज्ञात करके इस संख्या को अपने वर्गमूल से विभाजित किया जाता है, परिणाम ज्ञात करें। ठीक है, तो आपका इसमें जो उत्तर हो जाएगा परिणाम आपका एट्टी वन हो जाएगा, इक्यासी, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ठीक है, अब हम चलते हैं पैंतालीस नंबर प्रश्न की तरफ। तो दोस्तों पैंतालीस नंबर प्रश्न है आप सभी का, वह है पैंतालीस, किसी वृत्त के व्यास का दोगुना किया गया उसका क्षेत्रफल कितना बढ़ जाएगा। अगर किसी वृत्त के व्यास को दोगुना किया जाए तो उसका क्षेत्रफल कितना बढ़ जाएगा यह पूछा है। तो आपका इसमें जो उत्तर हो जाएगा ये चार गुना हो जाएगा। तो पैंतालीस का ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, चार गुना। छियालीस नंबर प्रश्न है, यक्स के बैंक खाते में छियासी दशमलव पाँच चार का शेष है, पचपन पचपन दशमलव तीन एक जमा करने और चौरासी दशमलव तीन तीन की निकासी के बाद शेष राशि क्या होगी। ठीक है, तो इसमें शेष राशि क्या बचेगी यह पूछ रहा है। तो इसमें आपका जो शेष राशि बचने वाली है वह आपका सत्तावन दशमलव पाँच दो, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर एक सही है। अगला प्रश्न है, उसको देखते हैं हम लोग। सैंतालीस नंबर, एक संख्या को तीन हज़ार तीन से गुणा किया गया और उसके बाद उसे सात, ग्यारह और तेरह के गुणनफल समापवर्तन तथा विभाजित किया गया और फिर स्वयं से विभाजित किया गया, परिणाम ज्ञात करें। तो इसमें आपको परिणाम ज्ञात करना था, तो इसमें आपका जो उत्तर हो जाएगा सैंतालीस का तीन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है, अगला हम लोग चलते हैं, अड़तालीस नंबर प्रश्न है, इसको आपको खुद हल करके हमें बताना होगा। ठीक है, ये कितना आएगा। अगला चलते हैं हम लोग उनचास नंबर की तरफ। उनचास नंबर प्रश्न है, चालीस के वर्ग के चालीस प्रतिशत का चौथाई चौथाई भाग ज्ञात करें। उनचास नंबर जो प्रश्न है, चालीस के वर्ग के चालीस प्रतिशत का चौथाई भाग ज्ञात करना है, तो इसमें आपका उनचास नंबर जो हो जाएगा एक सौ साठ आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा उनचास का। और पचास नंबर प्रश्न, सर अगर हम हमारी बात अगर नहीं समझ में आ रही हो तो थोड़ा सा आप क्लियरिटी सुन लें, क्योंकि आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, तो हमारे शब्दों पर ध्यान दें और प्रश्न को मिलान कर लें। ठीक है, अगला प्रश्न है उसको हम बताते हैं। यदि बिक्री मूल्य तीन गुना किया जाए तो लाभ पाँच गुना हो जाता है, लाभ ज्ञात करें। तो लाभ कितना हो जाएगा इसमें, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सौ गुना, सौ प्रतिशत, सॉरी सौ प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। इक्यावन नंबर प्रश्न है उसको देखें, एक से बयालीस हज़ार में दिया गया है, एक स्कूटर खरीदता है, वह मरम्मत पर छः हज़ार खर्च कर देता है, उसके बाद स्कूटर जो है चौवन हज़ार में बेच देता है, उसका जो लाभ है तो उसको लाभ ज्ञान कर, ज्ञात करना था, तो उसका लाभ कितना हो जाएगा बारह दशमलव पाँच प्रतिशत। ठीक है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, बारह दशमलव पाँच प्रतिशत। ठीक है, अगला प्रश्न है बावन नंबर देखते हैं। बावन नंबर आप सबके लिए दिया गया है कि 110 लागत वाली एक वस्तु 104.5 में बेची गई, कितनी छूट की पेशकश की गई थी। तो इसमें पूछा है कि कितनी छूट की पेशकश की गई थी, तो इसमें आपका जो उत्तर हो जाएगा पाँच प्रतिशत की पेशकश की गई थी, तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला प्रश्न तिरपन नंबर, चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किए गए धन की राशि दो वर्षों में सोलह सौ और तीन वर्षों में एक सोलह सौ अस्सी हो गई है, ब्याज दर ज्ञात करें। तो इसका जो उत्तर हो जाएगा ब्याज दर आपका पाँच प्रतिशत हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक सही होगा। अगला प्रश्न है उसको बता देता हूँ, चौवन नंबर प्रश्न दिया गया है, चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेशित पच्चीस हज़ार की राशि एक वर्ष में अर्धवार्षिक चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से बढ़कर कितनी हो जाएगी, रुपया में इसको बताना है। तो चौवन नंबर जो हो जाएगा आपका छब्बीस हज़ार दस, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अब आप आ जाए पचपन नंबर प्रश्न हो जाता है, चौवन के बाद पचपन नंबर प्रश्न दिया गया है, ए ने पचहत्तर हज़ार के साथ एक कारोबार शुरू किया है, बी कुछ समय के बाद सैंतीस हज़ार के साथ उसमें शामिल हुआ है। यदि वर्ष के अंत में तीन अनुपात एक के अनुपात में लाभ साझा किया जाए तो वह बी कितने महीने में बाद शामिल हुआ है। तो देखिए इसमें जो है इसमें काउंट गलत कर दिया है, तो अगर आप इंग्लिश में देखेंगे तो उसमें सही दिया है, तो इसका जो आपका उत्तर हो जाएगा ये आपका उत्तर हो जाएगा चार, ऑप्शन नंबर एक सही होगा। ठीक है, पचपन का आपको चार हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इसमें आप देखेंगे तो इंग्लिश में आपका सही दिया है काउंट। ठीक है, और छप्पन नंबर जो दिया है, एक छात्र के अंक अड़सठ के बजाय अट्ठासी के रूप में दर्ज किए गए थे, इस कारण कक्षा के औसत अंक जीरो पाँच से बढ़ गए, छात्र ने में छात्रा की संख्या क्या होगी। तो कक्षा में छात्रों की संख्या वह पूछ कर पूछा है कि कक्षा में छात्रों की संख्या कितना हो जाएगी, तो इसका छप्पन का आपका उत्तर हो जाएगा चालीस। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं सत्तावन की तरफ। ठीक है, सत्तावन नंबर जो आपका प्रश्न दिया गया था, ए बी से दोगुना कुशल है और बी सी से तिगुना कुशल है। यदि अकेले सी कोई काम तीस दिन में पूरा करता है तो वे एक साथ मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसका जो आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, तीन हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर दें। अगर आपने जीएस का नहीं देखा तो आप जीएस का भी देख सकते हैं, इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, नहीं तो ऊपर आपको आईबीएल में मिल जाएगा। ठीक है, और मैं पार्ट बाय पार्ट आपको डाल रहा हूँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद, वीडियो अच्छी लाइक लाइक शेयर सब्सक्राइब, धन्यवाद। पहला प्रश्न दोस्तों आप सबके लिए दिया गया है, स्पेस दिया गया है, उसके बाद लिखा गया कुछ छोड़कर निम्नलिखित सभी संघनन बहुलक हैं। तो इसमें से दिया गया है ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा, पॉलीएस्टर। ठीक है, दूसरा नंबर प्रश्न है आप सभी के लिए, भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान जो है कानपुर ने फिर स्पेस दिया गया है कि उसमें एक कार्यालय बनाया गया है जहां पूर्व छात्र संजीव खोसला को संस्थान का विदेशी ब्रांड दूत नियुक्त किया गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा कंफ्यूजन है, बट इसमें आपका न्यूयॉर्क हो जाएगा। ठीक है, आई थिंक 99% आपको मैं विश्वास दिलाता हूँ न्यूयॉर्क होगा। ठीक है, अगला प्रश्न आप सभी के लिए है कि उत्तर प्रदेश जो पुलिस भर्ती परीक्षा कराई गई है इसमें दौड़ से संदर्भ में है, तो इसमें दौड़ पूछा है तो आप सभी को अगर आप परीक्षा दिए तो आप सभी पता हो कि इसमें जो दौड़ है ऑप्शन नंबर एक आपका सही हो जाएगा, पच्चीस मिनट में चार दशमलव आठ किलोमीटर दौड़ना था, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है आप सभी के लिए, 22 जुलाई 2014 को उत्तर प्रदेश के राज्यपाल के रूप में किसने शपथ ग्रहण की थी? तो जो 22 जुलाई को राज्यपाल के शपथ ग्रहण किए थे वो श्रीमान राम नाईक जी थे। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा, जो अभी भी प्रेजेंट में है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही है चार का। पाँच नंबर प्रश्न दिया था दोस्तों कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? तो कौन सा जिला है उत्तर प्रदेश का जो पीतल नगरी के नाम से जाना जाता है? पांचवा प्रश्न था, तो उसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, मुरादाबाद। ठीक है, अगर आपने मुरादाबाद किया सही है। अगला प्रश्न आप सभी के लिए था, सोलह सौ अट्ठावन में बहादुरपुर के युद्ध में शाहजहां के दूसरे बेटे शाह सूजा को शाहजहां के पोते ने हराया था। तो किसने हराया था? तो देखिए दोस्तों, ये जो युद्ध हुआ था ये राजगद्दी के लिए हुआ था, तो इसमें जो सुलेमान शिकोह था इसने हराया था। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, सुलेमान शिकोह। ठीक है, अगर छह का आपने बी किया है सुलेमान शिकोह तो आपका सही है। सात नंबर तरफ बढ़ते हैं दोस्तों।